लालू जी जंगल राज के प्रतीक हैं और परिवारवाद के प्रतीक हैं और तीसरा भ्रष्टाचार के प्रतीक हैं। आपको मालूम है भ्रष्टाचार के मामले में वो जेल जा चुके हैं और वैसी परिस्थिति में जब वो बिहार के अंदर फिर से राजनीति कर रहे हैं तो अभी वो बेल पर हैं स्वास्थ्य कारणों से, तो मैं तो दुआ करूंगा कि जितनी जल्दी हो स्वस्थ हो जाएं, लेकिन भ्रष्टाचार, जंगल राज और परिवारवाद का जो उन पर चस्पा है, ये जो आरोप, इससे वो मुक्त नहीं हो सकते हैं। देश के अंदर आपको जानकारी है कि ओबीसी की आबादी लगभग पचास बावन से साठ परसेंट तक कही जाती है, लेकिन संसद के अंदर अभी भी उनका जो कुल प्रतिनिधित्व है वो सिर्फ बाईस प्रतिशत है। आज से बीस तीस साल पहले लगभग चौरासी में यह उपस्थिति सिर्फ ग्यारह प्रतिशत थी, तो वहां से ये सुधार तो हुआ है कि ग्यारह से ये सफर बढ़ करके बाईस परसेंट हुआ है, लेकिन इस देश की बहुत बड़ी आबादी अभी भी संसद या विधानसभाओं में प्रतिनिधित्व उस तरह से नहीं मिल रहा है जो उसको मिलना चाहिए। अति पिछड़ा समाज, पिछड़ा समाज का जब इसमें होगा तो हम समझते हैं कि इस देश को तरक्की देने की दिशा में एक नई इबारत लिखने में मददगार होगी। हम लोग सबसे पहले तो ये समझते हैं कि एक बड़ा काम हुआ या होने की तरफ हम बढ़ चुके हैं और आने वाले दिनों में निश्चित तौर पर ये सरकार, एनडीए की सरकार, ओबीसी महिलाओं को, अति पिछड़ा महिलाओं को भी कोटा विदिन कोटा का जो डिमांड है हमारी पार्टी का भी और कई दलों का ये डिमांड है, इसको निश्चित तौर पर पूरा करेगी कि इस देश के अंदर आज़ाद भारत में अभी तक लगभग छह सौ महिलाएं सांसद हुई हैं और उसमें सिर्फ दो दशमलव पाँच प्रतिशत महिलाएं ही ओबीसी वर्ग से आती हैं। तो जब ऐसी परिस्थिति है और सामाजिक तौर पर पिछड़ापन भी है और राजनीतिक पिछड़ापन तो उससे भी ज़्यादा है। आपको मालूम है कि अभी भी पंचायतों के अंदर बिहार जैसे राज्यों में जहाँ पे इतने बड़े पैमाने पे महिलाओं को आरक्षण है, अभी भी उनके पति या उनका बेटा या उनके ससुर या उनके भाई संचालित करने का प्रयास करते हैं। लेकिन आज से बीस साल पहले की जो परिस्थिति थी उसमें बहुत गुणात्मक बदलाव आया है।
संसद में कई सालों से रुका हुआ था महिला आरक्षण बिल को लेकर के, अब तैंतीस परसेंट जो है महिलाओं को आरक्षण मिलेगा। अभी हमारे साथ आरएलजेडी के प्रदेश प्रवक्ता राहुल जी हैं। महिला आरक्षण का जो बात है उसमें भी आ रहा है कि अब जो है इसमें से ओबीसी के लोग को एससी को मतलब बांट देना चाहिए इसमें से।
देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि राष्ट्रीय लोक जनता दल की तरफ से मैं माननीय प्रधानमंत्री जी का आभार व्यक्त करूंगा और हमारी पार्टी इस बात से बेहद उत्साहित है कि लंबे इंतजार के बाद इस देश में महिला आरक्षण बिल जो नारी शक्ति वंदन अधिनियम के तौर पर आया, लोकसभा में पास हो गया और आज हम उम्मीद करते हैं कि राज्यसभा में भी शानदार तरीके से पास हो जाएगा।
निश्चित तौर पर महिलाओं को इससे एक बड़ी ताकत मिलेगी, लेकिन महत्वपूर्ण यह भी है कि इस देश के अंदर आपको जानकारी है कि ओबीसी की आबादी लगभग 50 बावन से 60 परसेंट तक कही जाती है, लेकिन संसद के अंदर अभी भी उनका जो कुल प्रतिनिधित्व है वो सिर्फ 22 प्रतिशत है। आज से 20-30 साल पहले लगभग चौरासी में यह उपस्थिति सिर्फ 11 प्रतिशत थी। तो वहाँ से ये सुधार तो हुआ है कि 11 से ये सफ़र बढ़ करके 22 परसेंट हुआ है, लेकिन इस देश की बहुत बड़ी आबादी अभी भी संसद या विधानसभाओं में प्रतिनिधित्व उस तरह से नहीं मिल रहा है जो उसको मिलना चाहिए। ऐसी परिस्थिति में आपको मालूम है कि महिलाएं चाहे वो किसी जाति वर्ग से आती हों, उनका उत्पीड़न अलग तरह से होता है। उनके सामने जो समाज के अंदर जो चुनौतियां हैं, जो राजनीति में जो चुनौतियां हैं, जो कारपोरेट जगत में चुनौतियां हैं या कार्यस्थल पर जो चुनौतियां हैं, निश्चित तौर पर राष्ट्रीय लोक जनता दल और तमाम दल इस चीज़ को महसूस करते हैं। और यही कारण है कि कल सभी दलों ने एक दो सदस्यों को छोड़ करके इसका भरपूर समर्थन किया। लेकिन जब ये भागीदारी अति पिछड़ा समाज, पिछड़ा समाज का जब इसमें होगा, तो हम समझते हैं कि इस देश को तरक्की देने की दिशा में एक नई इबारत लिखने में मददगार होगी। हम लोग सबसे पहले तो ये समझते हैं कि एक बड़ा काम हुआ या होने की तरफ हम बढ़ चुके हैं और आने वाले दिनों में निश्चित तौर पर ये सरकार, एनडीए की सरकार, ओबीसी महिलाओं को, अति पिछड़ा महिलाओं को भी कोटा विदिन कोटा का जो डिमांड है, हमारी पार्टी का भी और कई दलों का ये डिमांड है, इसको निश्चित तौर पर पूरा करेगी। ये हम लोग इस बात के लिए विश्वास और भरोसा है और हम आशान्वित भी हैं।
कई लोग कह रहे हैं कि इससे जो है ओबीसी और एससी एसटी की महिलाओं को आरक्षण इसका कोई लाभ नहीं मिलेगा, ये बड़े घर के जैसे अंबानी की महिला है उन लोगों को ही सिर्फ फायदा होगा।
देखिए, तमाम आंकड़े हैं इस बात के गवाह कि इस देश के अंदर आज़ाद भारत में अभी तक लगभग 600 महिलाएं सांसद हुई हैं और उसमें सिर्फ 2.5 प्रतिशत महिलाएं ही ओबीसी वर्ग से आती हैं। तो जब ऐसी परिस्थिति है और सामाजिक तौर पर पिछड़ापन भी है और राजनीतिक पिछड़ापन तो उससे भी ज़्यादा है। आपको मालूम है कि अभी भी पंचायतों के अंदर बिहार जैसे राज्यों में जहाँ पे इतने बड़े पैमाने पे महिलाओं को आरक्षण है, अभी भी उनके पति या उनका बेटा या उनके ससुर या उनके भाई संचालित करने का प्रयास करते हैं। लेकिन आज से 20 साल पहले की जो परिस्थिति थी उसमें बहुत गुणात्मक बदलाव आया है। तो ऐसी परिस्थिति में जब आज़ाद भारत में अभी तक 600 में महज ढाई परसेंट अगर भागीदारी हुई है ओबीसी महिलाओं की, तो अगर कुछ दल या कुछ लोग या कुछ चिंतक इस बात की तरफ चिंता जाहिर करते हैं तो निश्चित तौर पर हमारी पार्टी भी अब समझती है कि ओबीसी और अति पिछड़ा महिलाओं की भागीदारी निश्चित तौर पर होनी चाहिए। लेकिन हम इस चीज़ को पार कर चुके हैं। तो आने वाले दिनों में इसके लिए और उत्साह हमारा है कि आने वाले दिनों में इसमें बदलाव आएंगे।
चलिए एक सवाल और कर लेते हैं। लालू यादव पुराने अंदाज में दिख रहे हैं, एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें वो अंदर ले रहे हैं लौंडा डांस लिट्टी चोखा ये सब।
नीति देखिए, लालू जी का अपना एक स्टाइल रहा है राजनीति करने का, मैं उन पर व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं करूंगा, लेकिन लालू जी जंगल राज के प्रतीक हैं और परिवारवाद के प्रतीक हैं और तीसरा भ्रष्टाचार के प्रतीक हैं। आपको मालूम है भ्रष्टाचार के मामले में वो जेल जा चुके हैं और वैसी परिस्थिति में जब वो बिहार के अंदर फिर से राजनीति कर रहे हैं तो अभी वो बेल पर हैं स्वास्थ्य कारणों से, तो मैं तो दुआ करूंगा कि जितनी जल्दी हो स्वस्थ हो जाएं, लेकिन भ्रष्टाचार, जंगल राज और परिवारवाद का जो उन पर चस्पा है, ये जो आरोप, इससे वो मुक्त नहीं हो सकते हैं। और बिहार के हजारों बहन बेटियों को उन्होंने निराश किया अपने शासनकाल के दौरान। अपहरण हजारों नहीं लाखों बच्चों के हुए, माओ को विधवा होना पड़ा, बहनों को विधवा होना पड़ा उनके अपराध की वजह से। तो निश्चित तौर पर जो मौजूदा सरकार है, आप देखेंगे कि पुलिस बल की संख्या भी बढ़ी है, कानून हाईटेक भी हुआ है, टेक्नोलॉजी भी हाईटेक हुआ है पुलिस बल, लेकिन अपराध फिर से एक कहिए कि उस सीमा को पार कर रहा है जिससे बिहार बहुत पहले बाहर आ चुका है। ये दुर्भाग्य इसलिए है क्योंकि इस गठबंधन में एक ऐसा पार्टनर दल है जिसकी पहचान ही अपराध और जंगल राज से है।
इस गठबंधन में एक ऐसा दल है जिसका पहचान ही जंगल राज और भ्रष्टाचार से। ये हमारे साथ राहुल जी थे, आरएलजेडी के प्रदेश प्रवक्ता। इसमें आपकी क्या प्रतिक्रिया है कौन जरूर बताएं। आप देख रहे थे जनता जंक्शन, मेरा नाम ऋषि है।